जी शराम ओरेकों जी मैं इन्वाइट कर रहा हूं डॉक्टर फात्मा को जो कि अग्रिकल्चर। यूविस्टी से हैं और उनका टॉपिक है वाइटामिन दी जी जी जणाब डॉक्टर बिसमिल्ला रख्मान रवहीम असलाम लेकुम आज को वाइटामिन की क्या इंपोर्टे से हमार ठीक है और उनका हमारी बॉड़ी के अंदर जो है वो क्या important functions जो है उसको पर फार्म करते हैं बेसिकले कर हम बात करें तो जितने भी यह vitamin और minerals होते हैं यह organic compound होते हैं इनकी जो requirement होती है उनका जो है वरोल होते है यह mostly vitamins जो है और minerals जो है वेज़ा को factor के तोर पर जो है वो हमारी body के अंदर को factor के दोर पर काम करते हैं तो बेसिकले कर हम बात करें नहीं वाइटमीने वह दो तरह के होते हैं एक होते हैं fat soluble vitamin एक होते है water soluble vitamin बाट करें तो वहटमन ए है डी है और के हैं यह लीवर में ठीक है अगर वाटर सॉलुबल के कॉर्डिंग हम बात करें तो वह बी कम्प्लेक्स आ जाते हैं वाटर सॉलुबल वाटमन जोते हैं उनको हमें डेली बेसिस पे लेना बहुत ज़्यादा जरूरी है क्योंकि वो हमारी बोड़ी के अंदर स्टोर नहीं होते हैं और वो जूरन के तुरू जहें वो इक्स्क्रीट हो जाते हैं तो बेसिकली जो मेरा आज का टॉपिक है वह मैं वाइटमेन ए के बारे में डिसकुस करूँगी कि वाइटमेन का जो है वो क्या रोल है हमारी बॉड़ी के अंदर वाइटमन ए जो है यह फैट-solubal वाइटमन है ठीक है सबस्वर अगर हम बात करें तो यह इसका बड़ा important role है कि यह antioxidant के तोर पे बॉड़ी के अंदर जो हम बहुत important role play करता है सबसे बहले अगर हम पता होना यह यह कोई डिजीस बगारा है कोई इस तरह का अगर हमारा lifestyle pattern है तो हमारी बॉड़ी के अंदर जो है वो क्याता है free radicals जो है वो ज्यादा बनना शुरू हो जाते हैं like अगर हम बात करें जैसे कि जो oxidative stress जो है वो ज्यादा होना शुरू हो जाते है reactive oxygen species जो है वो ज्यादा बनना शुरू हो जाती है जब हमारा lifestyle pattern नहीं होता तो होता है यह है कि जो reactive oxygen species होती है free radicals जो होती है यह un-pured electrons होती है और यह क्या करते है कि हमारे जितनी भी यह membranes बगरा होती है cell की ठीक है और जो जितनी भी cell जैसे कि हम बात करें तो membranes होती है जो कि फास्पो लिपिड वगरा से बनी होती है तो वहां पर जवा कि यह क्या कर देती है free radicals जो है वो उन membranes को damage कर देती है ठीक है और यहां पर गाता है कि वह जो हमारी membrane की क्या करती है कि destruction जो है वह करना start कर देती है obviously अब हमारी body के जितनी भी यह आर्गन वगरा है जैसे उनकी मेंब्रेन वगरा होती है अगर उसमें destruction वगरा होगी तो वहां पर oxidation का process जो है वह स्टार्ट हो जाएगा जैसे प्लाइग बने ठीक है तो वहां पर कहाँ जाएगी ब्लड जो है फ्लो नहीं करेगा जब ब्लड जो है फ्लो नहीं करेगा तो वहां पर कहाँ जाएगा अर्थीरों से chlorisys हो जाएगा और आगसे further heart attack वगरा के chances होंगे means के यह एक मतले के हमारे lifestyle ना बैटर होने की वज़ए से dietary lifestyle, physical activity level और जो जो मारा sleep awake cycle जब हमारा harmony balance होते है तो उसकी वज़ए से जब हमारी body के अंदर stress ज्यादा होने की वज़ए से oxidative stress की वज़ए से कितना जो है वो हमारी health पर एफेक्ट होते है तो vitamin E के कोडिगर हम बात करें तो vitamin E जो है as a antioxidant के तोर पे काम करते है special अगर हम बात करें तो वह जैसे हमने last discuss किया था कि vitamin C वो भी as a antioxidant के तोर पे बहुत अच्छा इसका important role था और vitamin E, vitamin C और selenium जो है कि हमारे vitamin E ऐसे तो vitamin है जो के antioxidant के तोर पे काम करते हैं और selenium जो है वह mineral है जो कि antioxidant के तोर पे काम करते है तो आप vitamin E नहीं क्या करना आता है कि जब हम अपने diet के अंदर vitamin E वाड़िट को include करते है तो यह हमारे body के अंदर antioxidant हमारा जो स्टेटर्स होता है इसको इंप्रूव करते हैं तो एंटिओक्सिदेंट का काम क्या होता है कि उसने हमारी बोडी में जुब ऑक्सिदेटिव सट्रेस जो के फ्री डालिकल्स प्रूड्यूस हो रहे हैं जो कि हमारी मेंब्रियन्स बगरा को को तैमिज कर रहे हैं हमारे औरगंज बगर Polish कर रहे हैं उससे प्रिवेंट करना होता है जितनी जादा हमारी डायइव्ट रिच यथण होगी एंट्योप और वूड़ी है प्रिंट्स है उतना जहांगा हमारी बॉड़ी समय से जड़ी है उसको जात्रेण करहें Bet finally के इलावा गर हम बात करें तो यहां पे वाइटमिन एक का रिकाद करें यह जितने जादा हमारी बॉड़ी के अंदर यह जा है वह है तो यह कोई भी बेक्टेरियल है वाइरल इंफक्ष्छ जए वह कं होंगे ठीक है इसके इलावा जो है वाइटमन ए का बड़ा इंपोर्टन रोल है इसने जो है वो एजिंग के प्रोस्स को इसने काम करना होता है, इसने जो है, वो कर देते हैं लेकिन हम इसके बहुत जदा सप्लिमंट करना शुरू कर देते हैं तो उसके वज़ाए से बॉल्ड抵 करने के वह वाद से वह सकते हैं यहां पे कर दो नौर्मल ली चोर पर है तो वाले लोग जिनका ज्री जिनकी बॉड़िक अंदर यह जिनका भाइम नहीं होती ठीक है तो उन लोगों के अदर वह किया कि होगी डीशेंसी होगी जैसे कि किसी डीजीज है फैट मेल अब्सक्शन वगारा कि तो उस्में परस्ण में vitamin E की deficiency हो सकती है इसके इलावा अगर हम बात करें तो वह वाले बच्चे जो के premature जिनकी बर्थ हो जाती है प्रीमिचुर बर्थ मतलब के जो less than 37 week के जो बच्चे होते है जिन मतलब के pregnancy जो होती है प्रीमिचुर जो infant होते हैं less than 37 week के उन में जो है वो vitamin E की deficiency हो सकती है और जब vitamin E के काम होने के वज़ा से क्याता है कि red blood cells ब्रेक होना शुरू हो जाते हैं और जब ब्रेक होने के वज़ा से क्या है कि वो उनका content वगरा है वो बाहिराना स्टार्ट हो जाते हैं तो इसको कहते हैं erythrocyte hemolysis तो इन बच्चे में यह वाली जो है वो जो है डिजीज हो सकती है इसके इलावा घर हम बात करें तो vitamin E के कोड़िगर हम बात करें तो vitamin E की deficiency की वज़ा से क्या हो सकता है कि bones वगरा में भी issue हो सकता है अच्छा इसके इलावा अगर हम बात करें कि vitamin E जो है अगर इसकी नॉर्मल तोर पर toxicity जो है वो होती नहीं है अगर हम डाइट को थूँ ले अगर कोई person जो है वो supplement का बहुत जादा consume कर रहा है तो इसको इसकी toxicity हो सकती है नॉर्मल तोर पर अगर हम बात करें तो इसकी जो RDA होती है वो 15 mg होती है लेकिन अगर इसकी जो बहुत ज़्यादा supplement mostly देखा जाए तो 1000 mg वेगरा के इतनी amount में present होते है तो it's mean के एक supplement में जो है उसको 65 times जो है वो ज्यादा जो है वो एक diet से उसको 65 times जो है वो ज्यादा है वो उसको vitamin E दे रहा है तो मतलब के बहुत ज़्यादा excess amount में दे रहा है तो यह जो है वो बॉड़ी के अंदर जो हमारा जो blood clotting action होता है उसके साथ जो है इंटरफेर जो है वह कर सकते है तो इसको रशे hemorrhage वगरा भी हो सकते है बेसिकले लिगर हम बात करें तो पूंच सबसे ज़्यटेबल में जो है यह नहीं होता कम होता है सबसे ज़्यादा जो vitamin E होता है यह mostly vegetable oils के अंदर होता है seeds के अंदर होता है और nuts के अंदर होता है अगर हम इसकी requirement के recording अबात करें तो during breastfeeding during lactation जो है वो mother की requirement जो है वो ज्यादा हो जाती है तो उस टाइम जो है आज आर् तो अब अगर हम बात करें तो कोन-कोन से ऐसे food sources है जो कि वाइटमन E होते हैं जो कि आपके antioxidant status को improve कर सकते हैं सबस्वेड़ हम बात करें सेफलोर आयल जो है यह जोतून का तेल जो है अगर हम बात करें तो यह इसको अब use कर सकते हैं salad dressing वगरा के तोर पर यूज़ कर सकते हैं ठीक है तो इसके लावा sunflower seed है वो अच्छा है vitamin E का source है इसके लावा इसमे omega 3 भी है omega 6 है borders inflammation वगरा को भी काम करेगा ठीक है इसके लावा इसके अंदर magnesium वगरा भी होते है जो के blood vessels को dilate करते है तो जितने सीड्स वगरा है यह sunflower seed आप इसको सीरियल में भी आड़ करके स्मूथी वगरा के अंदर आड़ करके और salad में भी स्प्रिंकल करके आप इसको ले सकते हैं अगर ऐसे नहीं कि यह जा रहे तो क्या करेगा यह काम करेगा और यह क्लिस्ट्रोल को भी कम करते हैं तो यहां पर करेगा के almond जो है इसको भी आप different snacks वगरा में भी यूज कर सकते हैं और salad में भी आप ले सकते हैं इसके लावा पिनेट के कॉर्डिंगर हम बात करें तो पिनेट जो है इसमें भी वाइटमिन ई होता है इसके इलावा जितने जैसे कि हमने बात की है कि जो vegetables हैं उनके अंदर इसकी अमोर्ब्स जो है वो कम होती है तो जैसे आप pumpkin के अगर देख जाते इसमें बहुत जादा संफ्लावर सीड्स होते हैं ठीक है यह हमें इसका साथ जो है यह हमें फाइबर भी देते हैं और इसके अंदर पोटेशियम भी होते हैं źोनेशियम भी होते हैं जो है Cum iyi बहुत जै तो यहां इनके अंदर जो है वो सबसे से ज्यादा होता है ठीक है और इसके इलावा झाल हौते हैं हुआ ह होता है उसके लावब एक्वी यह खेंन के में बड़ा इंपोर्टन डॉल है और इसके इलावा घर हम बात करें किसमें जो वाइटमन ए होता है वो टू पाइंट फॉर मिलिग्राम होता है अगर आप अगर आफ काप लेते हैं इसमीन कि आपकी जह हो डेली वैली को बारा परसंट जह हो इंप्रूफ करते है इसके लाव जो है इसमें वाइटमन ए जो है वह सबसे ज़्यादा होता है इसके लावा आलमन में जो है यह फाइबर प्रोटीन भी है और इसके लावा मिगनेशियम भी होता है और प्रेजिंट जो है वो बी प्रेजिंट होता है इसके लावा कुछ आयल को कॉर्डिंगर हम बात करें तो जो कि जिनके अदर उसके स्फ़ाइव स्पथम इड़ा हिए इसमें सबसे जादा होते है इसके प्रूट्स को गार्डिमिन बात करें तो अफ्रूटड ini प्रेसिट होते है अगर आप जेफ़ी फूट्स 42 फ्रूट-ट स्पूर्स हुए लक्रैась आप्च capita कि इसके लावा वे निए भी बहुतन up appropriate, है इसके लावा अगर हम बात करें तो। उस ते लिलावा वी रिफष से बृूइस पूर ही ठीक है यह आपकी बॉड़ी से क्या गरेगे टॉक्सिंस अगर आपको पर रिमूफ करती है इसके इलावा यह एजा एंटी इंफलिमेटरी को तोर पर भी काम करती है और जितना भी बैड क्लिस्टोल होता है उसको बॉड़ी से रिमूफ करते है उसके बॉड़ी अंदर भी वाड़ी में वाड़ी थका सिर्फ मैंगों मैंगं ब्राइस्टोल होता है अगर आप आप स्पष्defined निकीई हो च्हें ने रिदा करते हैं उस निकार यह इंटेंके कंपार्यिस के र tent पारेश Coming जो हैं वो ज्यादा होते हैं ठीका तो इस अगर आप जहां अगर आप हाफ कप लेते हैं बार इसके आपकी तक्रीबर फॉर्टीन परसंट जहां चोदा परसंट जहां यह सिर्फ वाइटामन ए की रिक्वार्मेंट को पूरा करता है तो इसके इलावा गर हम बात करें कि आपकी बॉर्टी से जहां इसको फ्री राडिकल को क्या करेंगा का प्रिवेंट कर सकते हैं इसके इलावा अगर हम बात करें तो एसके अंदर भी वाइटामन ए प्रेजंट होता है लेकिन वाइन्यूट क्वांटिटी में जहां वो प्रेजंट होता है तो आज को टॉपी क इतने थांद रिक्ने तबस्त तंक य। कर दो कर दो कर दो कर दो कहुत थो थी कुछर नुर्सितरा, चाहिनु गयाति वह दो कैसी फैसला बाद इसाना जोभी काते हैं सब्सक्राशन हो कि लले कुछा माइचा भादा का मैं। खूरि Pitt